नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूं लेखपाल भर्ती के लिए मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए जो कट ऑफ है, परसेंटाइल का जो कट ऑफ है सभी कैटेगरीज का, इसके लिए ऑफिशियल नोटिस जो है इसको लेकर बहुत बड़ी अपडेट दोस्तों मुझे मिली है और इस ऑफिशियल नोटिस का आप सभी को बहुत बेसब्री से इंतजार होगा। दोस्तों आपको बताना चाहता हूं, upsssc जो है बहुत जल्द इस ऑफिशियल नोटिस को जारी करने वाला है, यानी कि लेखपाल मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए जो कट ऑफ है, परसेंटाइल का जो कट ऑफ है, इसको लेकर बहुत जल्द upsssc एक्शन करने वाला है और आपको बहुत जल्द वेबसाइट पर इसका ऑफिशियल नोटिस देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, जो भी जानकारी आपको दे रहा हूं बिल्कुल ऑफिशियल है और बिल्कुल upsssc कर्मचारी के द्वारा पता करने के बाद ही आपको सारी की सारी अपडेट दी जा रही है। ठीक है दोस्तों, और आपको मैंने बताया भी था भैया, जनरल कैटेगरी वाले 93.5 से 95 के बीच में जिसका स्कोर है सामान्य कैटेगरी में, वो लेखपाल की मुख्य परीक्षा दे रहा है, कोई शक नहीं है, कोई शंका नहीं है, जिसका परसेंटाइल इसके बीच में है। ठीक है ना। बाकी देखिए और कैटेगरीज का हिसाब क्या है मुझे पता लग नहीं पाया अभी, अभी केवल यूआर कैटेगरी का ही पता लगा है। ठीक है, और देखिए जब पूरा नोटिस ये क्लियर हो जाएगा उस नोटिस में तो फिर कोई दिक्कत रहेगी नहीं, आपको सभी कैटेगरीज का पता लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो upsssc जो है आयोग ने इस पूरे नोटिस पर लगभग लगभग काम पूरा कर लिया है और आपको बहुत जल्द ये नोटिस देखने को मिलने, मिलने वाला है। 20 अप्रैल के पहले पहले हर हालत में ये नोटिस आपको देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और जो मैंने कट ऑफ आपको बताई है, देखिए कुछ छात्र ये कहते हैं उनको शायद मेरी कट ऑफ पर भरोसा नहीं है, और जिनको मेरी बताई हुई कट ऑफ पर भरोसा नहीं है वो भैया एक तो आबकारी भर्ती का मेरा वीडियो उठाकर देख सकते हैं और जिस दिन आबकारी का रिजल्ट आया वो कट ऑफ देख सकते हैं। मेरा कट ऑफ 99.9% सही साबित हुआ था। और जिसको भरोसा नहीं है वो लोअर 2016 का जो रिजल्ट आया था उसका कट ऑफ देख सकते हैं और उस पर मेरा जो वीडियो बनाया हुआ है उसको देख सकते हैं। ठीक है, और आपको बता दूं जो लोअर 2019 वाला रिजल्ट आया है उसका कट ऑफ देख सकते हैं और मेरा वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों आपको और बता दूं जो मंडी का रिजल्ट आया था ना, मंडी इंस्पेक्टर का, उसका मेरा कट ऑफ देख सकते हैं और upsssc का जो ऑफिशियल रिजल्ट है मंडी का वो देख सकते हैं। ठीक है, चाहे युवा कल्याण अधिकारी की भर्ती हो उसका मेरा कट ऑफ देख लीजिए और जो कट ऑफ ऑफिशियल आया था वो देख लीजिए। कट ऑफ में आपको कहीं भी ज़्यादा डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, केवल 1 या 2% का ही डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा। ठीक है दोस्तों, कट ऑफ जो आपको बताई है बिल्कुल कंफर्म है और बिल्कुल ऑफिशियल है और आपको ऑफिशियल नोटिस देखने के बाद मेरी बात का पूरा प्रमाण मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो भैया लेखपाल भर्ती की मुख्य परीक्षा देने वाले छात्रों बिल्कुल तैयार रहिए, बहुत जल्द धमाका होने वाला है और आपको बहुत जल्द upsssc की ऑफिशियल वेबसाइट पर पूरा cut off, percentile cut off देखने को मिलने वाला है बहुत जल्द। ठीक है दोस्तों, तो ये खबर है upsssc से आने वाले इस नोटिस के संबंध में। और हाँ, जितने भी छात्र लेखपाल की मुख्य परीक्षा देने वाले हैं भैया वो सीट बेल्ट बांध लीजिए, बिल्कुल बिल्कुल जी जान लगा दीजिए, क्योंकि एक बार अगर मौका हाथ से गया तो फिर कम से कम पाँच साल आपको इंतजार करना पड़ जाएगा। और पाँच साल दोस्तों बहुत लंबा समय होता है, क्योंकि ऐसी भर्तियां बार-बार आपको देखने को नहीं मिलेंगी। आठ हजार पदों की दोस्तों भर्ती है ये, इतनी बड़ी संख्या में आपको इतनी बड़ी भर्ती देखने को नहीं मिलेगी। बिल्कुल जी जान लगा दीजिए, दिन रात एक कर दीजिए और पूरी मेहनत कीजिए, आपको सफलता निश्चित मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी अगर आपने सच्चे मन से काम किया है तो। ठीक है दोस्तों, तो बार-बार ये मौका मिलेगा नहीं। अगर एक बार आप दो या तीन नंबर से या एक नंबर से या आधा नंबर से रह गए तो भैया फिर आप पाँच साल के लिए वेट करते रह जाओगे और कुछ नहीं होने वाला। ठीक है दोस्तों, तो भैया बिल्कुल तैयार रहिए और आपको बहुत जल्दी नोटिस देखने को मिलने वाला है। और इस भर्ती को लेकर जो भी जानकारी मुझे मिलेगी वो आपको सबसे पहले एकदम ऑथेंटिक जानकारी मेरे चैनल पर दे दी जाएगी। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।